हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज के इस वीडियो में हम जिस प्लांट का dissection करने वाले हैं और जिस प्लांट के Taxonomic कैरेक्टर को बहुत ही अच्छे से समझने वाले हैं वो प्लांट है चांदनी। यस, जिसे हम कॉमन नेम में चांदनी कहते हैं, जिसका बॉटनिकल नेम है Tabernaemontana divaricata और इंग्लिश में इसे हम Jasmine के नाम से जानते हैं और इसका जो वर्नाकुलर नेम है वो है चांदनी। एंड ये जो प्लांट है वो बिलोंग करता है familyapocynaceae से। आप इस प्लांट को ध्यान से देखिए। I hope आप सभी इस प्लांट से रूबरू होंगे और इसको बहुत अच्छे से जानते होंगे, क्योंकि ये जो प्लांट है वो बहुत ही ईजिली अवेलेबल होते हैं और हम इसे एक ऑर्नामेंटल प्लांट के फॉर्म में अपने घरों पर भी ग्रो करते हैं। तो ये प्लांट है, आप इसको ध्यान से देखिए और ये इसके फ्लावर हैं, बहुत ही प्यारे से वाइट फ्लावर्स होते हैं। इस वीडियो में हम इस प्लांट के सारे Taxonomic characters को पढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले हम पढ़ लेते हैं इसका क्लासिफिकेशन। तो जैसा कि आपको पता है ये familyapocynaceae से बिलोंग करता है, यानी कि ये उसी फैमिली से बिलोंग करता है जिस फैमिली से सदाबहार आता है। सदाबहार का बॉटनिकल नेम क्या है आप सभी कमेंट में लिख करके मुझे बता सकते हैं। ओके, और हाँ, आप ये भी बता सकते हैं कि apocynaceae में और कौन-कौन से ऐसे फ्लावर हैं, ऐसे प्लांट हैं जिनका आप dissection वीडियो देखना चाहते हैं और उसको समझना चाहते हैं। तो, तो Tabernaemontana divaricata, जिसे हम कॉमनली Jasmine या चांदनी के नाम से भी जानते हैं, ये बिलोंग करता है familyapocynaceae से। अब बात करते हैं इसकी क्लासिफिकेशन की। क्लास क्या है? Class is Dicotyledonae and sub class है गैमोपिटेली, सीरीज है बाइकार्पिलेट, ऑर्डर है जेनाइटेनेल्स, फैमिली है apocynaceae, जीनस एंड स्पीसीज है Tabernaemontana divaricata. जैसे कि मैं अपने सारे वीडियोस में आपको बताती हूँ, जीनस एंड स्पीसीज का नाम लिखेंगे, you should have to underline. Okay, Tabernaemontana में हमने यहाँ पे अंडरलाइन किया है एंड divaricata में हमने यहाँ पे अंडरलाइन किया है। अब हम पढ़ेंगे Jasmine का स्टेम एंड लीफ। तो पहले स्टेम के बारे में पढ़ते हैं। अगर हम Jasmine के स्टेम की बात करें तो जो Jasmine का स्टेम होता है वो नीचे से आप देखेंगे तो वुडी होता है। जैसे कि मैंने यहाँ पे लिखा है कि इसका जो लोअर पोर्शन होता है वो वुडी होता है। ओके, लेकिन ये हर्बेसियस होता है। ऊपर आप देखेंगे ये जो प्लांट, ये जो मैंने आप, अपने हाथ में लिया है, this is herbaceous, ये हर्बेसियस। अगर इसका हल्का सा अप, इसका पार्ट अगर हम हटाते हैं अपने नेल से तो आप देखेंगे यहाँ पे क्या है, ये ग्रीन कलर में है, राइट। तो ये कैसा है, ये हर्बेसियस है। इसका जो लोअर पोर्शन होता है वो वुडी होता है, ये एरियल स्टेम होता है, इरेक्ट होता है, यानी कि एकदम स्ट्रेट रहता है, सीधा रहता है, झुकता पुकता नहीं है, एंड सिलेंड्रिकल होता है। ओके, तो आप देख सकते हैं ये सिलेंड्रिकल है। ओके, ब्रांच होता है, ब्रांचिंग प्रेजेंट होती है, सॉलिड स्टेम होता है। इसमें स्टेम कैसे रहता है, स्टेम इसमें सॉलिड रहता है, यानी कि दबाने पे आप देख सकते हैं, इसको दबा के देखेंगे तो काफ़ी सॉलिड स्टेम है ये। ग्लैब्रस रहता है, जो स्टेम होता है वो ग्लैबरस होता है, यानी कि स्मूथ होता है। ग्लैबरस का मीनिंग होता है फ्री फ्रॉम हेयर, जिसमें हेयर प्रेजेंट नहीं होते। तो हम यहाँ के स्टेम में हम देखेंगे कि इसमें हेयर प्रेजेंट नहीं होते हैं, ग्लैबरस होता है। एंड मिल्की लेटेक्स प्रेजेंट होता है, यानी कि अगर हम स्टेम को तोड़ते मिल्की लेटेक्स प्रेजेंट, ओके। स्टेम में हमने देखा कि यहाँ पे मिल्की लेटेक्स प्रेजेंट होता है। तो देख लेते हैं कि हमने स्टेम के बारे में क्या स्टडी किया। तो स्टेम हमने पढ़ा कि स्टेम हर्बेसियस होता है, बिल्कुल सही बात है। लोअर पोर्शन इसका वुडी होता है, एरियल होता है, इरेक्ट होता है, सिलेंड्रिकल होता है, ब्रांच्ड होता है, solid, glabrous and milky latex present. I hope आपको स्टेम क्लियर हो गया होगा। अब हम लीफ की बात करते हैं, ठीक है। अगर हम लीफ की बात करें तो यहाँ पे जो लीफ होती है वो कैसी होती है, कॉलाइन एंड रैमल होती है। कॉलाइन एंड रैमल मतलब मैंने आपको बहुत बार बताया है, ऐसी लीफ, ये क्या है, ये मेन स्टेम हो गया, मेन स्टेम या मेन ब्रांच बोल सकते हैं इसको हम, ओके। और ये सब क्या हो गई, दिस इज लेटरल ब्रांचेस। तो ऐसी स्टेम, सॉरी ऐसी लीफ जो मेन ब्रांच में, में भी ग्रो करती हैं और लेटरल ब्रांचेस में भी ग्रो करती हैं, उन्हें हम क्या बोलते हैं, उन्हें हम बोलते हैं ऐसे लीव्स को कॉलाइन एंड रैमल, ओके। तो यहाँ पे लीफ कैसी होती हैं, तो लीफ कॉलाइन एंड रैमल होती हैं, अपोजिट लीफ होती हैं। अब लीफ आप देखिए कैसे हमने बोला कि अपोजिट लीफ है, कब हम अपोजिट बोल रहे हैं कब हम अल्टरनेट बोल रहे हैं। अगर आपको ये सब समझ में आ जाता है तो आप ईजिली ही किसी भी प्लांट को देखकर आप उसके Taxonomic कैरेक्टर ईजिली लिख सकते हैं। अब देखिए अपोजिट हमने क्यों बोला। अगर आप देखेंगे तो देखिए लीफ जो है वो सेम, ये क्या है, नोड है, तो सेम नोड पे अरेंज्ड है लीफ, एक ही नोड, ये देखिए ये एक नोड है तो लीफ उसी नोड पे अरेंज्ड है। यहाँ भी ऐसा ही है, एक ही नोड पे दोनों ही लीफ अटैच्ड होती हैं, यहाँ भी एक ही नोड पे लीफ अटैच्ड है। तो जब जब एक ही नोड पे लीफ अटैच्ड होती हैं तब हम उसे बोलते हैं कि लीफ के अपोजिट है, एकदम सेम नोड पे अटैच्ड होती हैं, ठीक है। अब अल्टरनेट पे क्या होता है, अल्टरनेट पे एक लीफ यहाँ पे है, एक लीफ यहाँ पे होगी तो दूसरी लीफ यहाँ पे होगी, ये अल्टरनेट होता है, इसको अल्टरनेट बोलते हैं, ओके। अपोजिट में क्या, ये एक क्या है यहाँ पे नोड है, ठीक है, तो यहाँ पे लीफ होगी और यहाँ पे लीफ होगी, तो इसको हम क्या बोलते हैं, इसे हम बोलते हैं अपोजिट, ओके। तो यहाँ पे हमने पढ़ा कि लीफ कॉलाइन एंड रैमल होती है, अपोजिट होती है। अब हम देखेंगे कि यहाँ पे लीफ का अरेंजमेंट डिकसेट होता है। डिकसेट यानी कि अगर एक लीफ ऐसे है, ठीक है, तो दूसरी लीफ एक्स फॉर्म में उसको इंटरसेक्ट कर रही होगी, ओके। मतलब एक लीफ ऐसे है, ये लीफ है, तो दूसरी लीफ कैसे होगी, वो ऐसे और ऐसे होगी, और वो क्या बनाएगी, वो एक्स फॉर्म में बनाएगी। तो इस तरह से जब लीफ अरेंज होती है तो उसको बोलते हैं डिकसेट अरेंजमेंट। डिकसेट का मीनिंग होता है इंटरसेक्टिंग ईच अदर।
इंटरसेक्टिंग ईच अदर, जो एक दूसरे को इंटरसेक्ट करती हैं उसे हम डिकसेट कहते हैं। तो यहाँ पे हमने लीफ को देखा, एक लीफ जो है वो इस तरह से अरेंज है, तो दूसरी लीफ जो है वो ऐसे अरेंज है और वो एक्स का एक्स फॉर्म में अरेंज हो रही है लीफ। तो यहाँ पे लीफ कॉलाइन रैमल अपोजिट डिकसेट, स्टिपुलेट यानी कि स्टिपुल यहाँ पे प्रेजेंट है। ओके, तो स्टिप्यूल इंट्रापेटियोलर, ठीक है, ये जो दो लीव्स के जो पेटियोल हैं वहाँ पे ये प्रेजेंट है, एक यहाँ प्रेजेंट है और एक यहाँ पे प्रेजेंट है। दिस इज, अब हम लीफ देखें तो एक सिंपल लीफ की अगर हम स्टडी करें तो इसमें जो लीफ होती है वो सिंपल लीफ होती है, ठीक है, सब सेसाइल होती है लीफ। सब सेसाइल का बेसिकली मीनिंग क्या होता है, यहाँ पे लीफ क्या होती है, लीफ सिंपल होती है, ओके, लीफ सिंपल होती है, सब सेसाइल होती है। सब सेसाइल यानी कि आप देख पा रहे हैं तो ये जो पेटियोल है काफ़ी छोटा होता है इसमें। लीफ इसमें सिंपल होती है, सब सेसाइल होती है, यानी कि इसमें जो आप देख पा रहे हैं ये जो पार्ट है, ओके, यानी कि इसमें जो पेटियोल होता है वो काफ़ी छोटा होता है। लैंस्यूलेट होती है, इसका जो शेप होता है वो लेंस के टाइप का होता है। इंटायर होती है यानी कि ये पूरी होती है। इसकी मार्जिन कैसी है, मार्जिन इंटायर होती है। एंड इसका एपेक्स देखें तो एपेक्स इसका एक्यूट एपेक्स होता है। एंड ग्लैबरस होती है यानी कि जो लीफ होती है वो स्मूथ होती है, इसमें एक भी हेयर प्रेजेंट नहीं होते हैं। एंड इसमें अगर वेनेशन की बात करें तो यहाँ पे हम हमें यूनिकॉस्टेट रेटिकुलेट वेनेशन देखने को मिलता है। ओके, तो हमने लीफ के बारे में क्या पढ़ा कि जो लीफ होती है वो बेसिकली कॉलाइन एंड रैमल होती है। जो लीफ होती है बेसिकली कॉलाइन एंड रैमल होती है, अपोजिट होती है, डिकसेट होती है, स्टिपुलेट स्टिपुलेट होती है यानी कि स्टिपुल प्रेजेंट होता है। हमने दिखाया था आपको कहाँ पे स्टिपुल प्रेजेंट है। स्टिपुल इंट्रापेटियोलर होता है, सिंपल होती है लीफ, सब सेसाइल होती है एंड लेंस्यूलेट होती है, इंटायर होती है। ओके, एक्यूट एपेक्स होता है, ग्लैबरस होती है leaf and unicostate reticulate venation हमें इसमें देखने को मिलता है। हम यहाँ पे स्टडी करेंगे Tabernaemontana divaricata का inflorescence, flower, calyx and corolla. तो अगर हम इन्फ्लोरेसेंस की बात करें तो यहाँ पे इन्फ्लोरेसेंस टर्मिनल साइम होता है। कैसा होता है? Terminal cyme. ओके, फ्लावर में हम देखेंगे कि ये फ्लावर में ब्रैक्ट प्रेजेंट होती है। ओके, यस, बिल्कुल ब्रैक्ट यहाँ पे प्रेजेंट है। <clears throat> तो यहाँ पे ये देखेंगे छोटी सी ब्रैक्ट प्रेजेंट होती है। Okay, this this is bract. हम्म, तो ये जो फ्लावर होता है वो कैसा होता है? ब्रैक्टिएट होता है। यहाँ पे ब्रैक्ट प्रेजेंट होती है। तो आप देख सकते हैं कि ये यहाँ पे ये ब्रैक्ट प्रेजेंट है।
तो फ्लावर कैसे रहता है? ब्रैक्टिएट होता है, पेडिसिलेट होता है, यानी कि पेडिसिल यहाँ पे प्रेजेंट है। ओके, पेडिसिलेट कंप्लीट होता है, यानी कि इसमें जो फोर इंपॉर्टेंट वर्ड्स होती हैं वो प्रेजेंट होती हैं। एक्टिनोमॉर्फिक की हर्माफ्रोडाइट होता है, पेंटामेरस होता है, यानी कि फाइव फाइव के फॉर्म में सब अरेंज होते हैं, फाइव सेपल्स होंगे, फाइव पेटल्स होंगे। ओके, एंड हाइपोगाइनस होता है एंड साइक्लिक होता है। ये फ्लावर हाइपोगाइनस होता है, यानी कि इसमें जो ओवरी रहती है वो सुपीरियर होती है एंड जो फ्लावर होता है वो कैसा साइक्लिक होता है। तो हमने फ्लावर के बारे में पढ़ा कि फ्लावर ब्रैक्टिएट होता है, पेडिसिलेट होता है। हमने देखा था हमारे फ्लावर में पेडिसिल प्रेजेंट थी। कंप्लीट होता है, एक्टिनोमॉर्फिक होता है, hermaphrodite, pentamerous, hypogynous and cyclic. अब बात करते हैं कैलिक्स की। तो यहाँ पे कैलिक्स जो होता है वो कैलिक्स यहाँ पे कैलिक्स की बात करते हैं तो यहाँ पे सेपल्स फाइव होते हैं। पॉलीसेपेलस होता है, यानी कि यहाँ पे सेपल्स कैसे रहते हैं, फ्री होते हैं, फ्यूज्ड नहीं होते हैं। बेसिलिकोनेट होते हैं, यानी कि नीचे क्या होते हैं, नीचे एक दूसरे से अटैच्ड होते हैं। क्विनक्वेंशियल अरेंजमेंट होता है यहाँ पे, और ये जो कैलिक्स होते हैं वो परसिस्टेंट होते हैं, यानी कि जब तक फ्लावर रहता है तब तक कैलिक्स भी रहते हैं। तो ये फ्लावर है, ओके, इसको हम बेस से यहाँ से अलग कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम देखेंगे तो हम देख पा रहे हैं कि यहाँ पे हमारे जो कैलिक्स होते हैं बेस पे क्या रहते हैं, कोनेट रहते हैं, यानी कि बेस पे अटैच्ड रहते हैं, तो इसलिए हम इसको बोलते हैं बेसिली कोनेट होते हैं ये। ओके, एंड पॉलीसेपेलस रहते हैं, यानी कि सारे के सारे जो भी कैलिक्स रहते हैं वो एक दूसरे से कैसे रहते हैं, फ्यूज नहीं होते हैं, फ्री होते हैं। ठीक है, आप कैलिक्स यहाँ पे देख पा रहे होंगे, और कैलिक्स परसिस्टेंट रहते हैं, यानी कि जब तक फ्लावर रहता है तब तक कैलिक्स भी रहते हैं। ओके, तो कैलिक्स में हमने क्या पढ़ा कि यहाँ पे कैलिक्स फाइव होते हैं। ओके, और यहाँ पे ये कैलिक्स पॉलीसेपेलस होते हैं एंड बेसिलिकोनेट होते हैं, क्विनक्वेंशियल अरेंजमेंट देखने को मिलता है एंड परसिस्टेंट होते हैं। <clears throat> अब कोरोला की बात करें तो कोरोला यहाँ पेटल्स फाइव होते हैं, गैमोपेटेलस होता है, यानी कि यहाँ पे पेटल्स फ्यूज्ड होते हैं। नेक्स्ट में हमने क्विनक्वेंशियल एस्टिवेशन देखा था, कोरोला में हम ट्विस्टेड एस्टिवेशन देखेंगे। एंड यहाँ पे हाइपोक्रेटरी फॉर्म कोरोला होता है। कोरोनरी आउटग्रोथ प्रेजेंट होती है, coronary outgrowth present at the mouth of the corolla and colour इसका वाइट होता है। ये है कोरोनरी आउटग्रोथ, येलो येलो से जो आप देख रहे हैं ये कोरोनरी आउटग्रोथ है। ठीक है, फ्लावर का कलर आप देख रहे हैं, फ्लावर का कलर वाइट है। इसमें आप एस्टिवेशन देख रहे हैं तो यहाँ पे ट्विस्टेड एस्टिवेशन देखने को मिल रहा है। ठीक है, एक दूसरे के ऊपर ऐसे ऐसे रहता है तो उसे हम ट्विस्टेड एस्टिवेशन कहते हैं।
और ये एक दूसरे से आके यहाँ पे फ्यूज्ड है तो इसे हम गैमोपिटेलस बोल रहे हैं। पेटल्स को हम देख पा रहे हैं तो one two three four five petals होते हैं। कोरोनरी आउटग्रोथ प्रेजेंट होती है at the mouth of the corolla and colour इसका वाइट होता है। तो यहाँ पे कोरोला के बारे में पढ़ा कि कोरोला पेटल्स फाइव होते हैं, गैमोपिटेलस होता है, ट्विस्टेड एस्टिवेशन देखने को मिलता है, हाइपोक्रेटरी फॉर्म कोरोला होता है, कोरोनरी आउटग्रोथ प्रेजेंट होती है। कहाँ पे प्रेजेंट होती है तो at the mouth of corolla and colour इसका वाइट होता है। अब हम यहाँ पे स्टडी करेंगे androecium, gynoecium, fruit and floral formula. अगर हम एंड्रोसियम देखें तो यहाँ पे एंड्रोसियम स्टेमन्स फाइव होते हैं, पॉलीएंड्रस कंडीशन होती है, एपिपिटेलस होते हैं, inserted at the throat of corolla, filament यहाँ पे शॉर्ट होती है, एंथर्स यहाँ पे डाइथिकस होते हैं, बेसिफिक्स हैं, इंट्रोस होते हैं। अब हम ये सारे फीचर अपने फ्लावर में देखते हैं। इसको ऐसे ओपन करेंगे तो आप देख पा रहे हैं यहाँ पे कि हमने बताया था कि यहाँ पे फाइव स्टेमन्स होते हैं, तो एक स्टेमन ये रहा, दूसरा स्टेमन ये रहा, ओके, और यहाँ पे रहे तीन स्टेमन, एक सेकेंड, ये रहे तीन स्टेमन, ओके, तो थ्री टू फाइव स्टेमन्स यहाँ पे हमने देखे। यहाँ पे हमने बताया कि यहाँ पे स्टेमन्स फाइव होते हैं, पॉलीएंड्रस रहता है यानी कि यहाँ पे स्टेमन फ्री रहते हैं, आप देख सकते हैं। एपिपेटेलस होता है, एपिपेटेलस होता है जब हमारे स्टेमन्स पेटल से अटैच्ड होते हैं, so that this condition is called epipetalous because there is stamens attach to the petals, inserted at the throat of corolla. जो कोरोला ट्यूब है उस पर क्या है यहाँ पे स्टेमन्स अटैच्ड हैं। एंथर्स होते हैं तो एंथर्स को अगर हम देखें, एंथर्स की स्टडी करें तो यहाँ पे एंथर्स डाइथिकस होते हैं एंड बेस से फिक्स्ड होते हैं, बेस से फिक्स्ड होते हैं। मैंने यहाँ, आप यहाँ पे देख पा रहे हैं तो यहाँ पे, अ, एंथर्स डाइथिकस होते हैं, बेसिफिक्स्ड होते हैं और इंट्रोस होते हैं, ओके। गाइनोसियम यहाँ पे बाइकार्पेलरी होता है, सिनकार्पस होता है, ओवरी सुपीरियर होती है, bilocular, ovules many per locule, placentation यहाँ पे एक्साइल देखने को मिलता है, स्टाइल यहाँ पे लॉन्ग होती है, स्टिग्मा यहाँ पे बाइफिड होता है। तो अब हम ये सारे फीचर अपने फ्लावर में देख लेते हैं। तो यहाँ पे ये कार्पेल है, ठीक है, बाइकार्पेलरी होता है, सिनकार्पस होता है। देख रहे हैं यहाँ पे स्टाइल क्या है, स्टाइल लॉन्ग है और यहाँ पे स्टिग्मा कैसा है, स्टिग्मा यहाँ पे बाइफिड है। ओके, बाइकार्पेलरी, सिनकार्पस ओवरी यहाँ पे सुपीरियर थी, बाइलॉक्यूलर ओव्यूल्स मैनी पर लॉक्यूल, यहाँ पे ओव्यूल्स मैनी पर लॉक्यूल, प्लेसेंटेशन यहाँ पे एक्साइल है, स्टाइल लॉन्ग है, स्टिग्मा बाइफिड है। अगर फ्रूट की बात करें तो यहाँ पे फ्रूट बेरी है एंड फ्लोरल फार्मूला तो यहाँ पे bracteate, actinomorphic, hermaphrodite, calyx 5, corolla 5, but gamopetalous, androecium 5 and gynoecium, bicarpellary, 2 carpels present होते हैं यहाँ पे। एंड कैसी रहती है, सुपीरियर ओवरी रहती है। ओके, तो this is all about Tabernaemontana divaricata. I hope you like this video.